Namaskar Doston, bihar के बाद maharashtra में भी NDA के भीतर भीतरघात है। maharashtra में भी सीट बंटवारे को लेकर सिर फुटव्वल है। हालात यहां तक पहुंच चुके हैं दोस्तों कि मुख्यमंत्री eknath shinde और डिप्टी सीएम ajeet pawar के बीच में भयंकर युद्ध चल रहा है। eknath shinde के लोग ajeet pawar की पत्नी सुनेत्रा पवार को चुनाव नहीं लड़ने देना चाहते हैं। शिंदे गुट के लोग और खुद शिंदे बारामती से ajeet pawar की पत्नी के खिलाफ कसम खाकर खड़े हो गए हैं कि यहां से ajeet pawar की पत्नी को चुनाव नहीं लड़ने देंगे, जबकि बारामती की जो सीट है वो सीट पवार खानदान की बहुत पुरानी सीट है। मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूं कि बारामती सीट से खुद शरद पवार कितनी बार, छह बार, छह बार लोकसभा सांसद चुने जा चुके हैं बारामती सीट के ऊपर से। उनकी जो बेटी हैं सुप्रिया सुले, वो खुद तीन बार यहां से सांसद रह चुकी हैं और, और डिप्टी सीएम ajeet pawar खुद यहां से एक बार सांसद रह चुके हैं। अब ये अपनी पत्नी सुनेत्रा नाम है उनका, सुनेत्रा पवार को यहां से चुनाव लड़ाना चाहते हैं, लेकिन बारामती से अब खुद मुख्यमंत्री eknath shinde के लोग टांग अड़ाकर खड़े हो गए हैं कि सुनेत्रा पवार यानी ajeet pawar की पत्नी को चुनाव नहीं लड़ने देंगे, नहीं लड़ने देंगे। अब ajeet pawar के सामने चुनौती यह है कि वो अपनी पत्नी के पक्ष में खड़े होते हैं या narendra modi के पक्ष में खड़े होते हैं या NDA के पक्ष में खड़े होते हैं। ajeet pawar के सामने आगे कुआं है, पीछे खाई है। एक तरफ पत्नी की सीट बचाने की चुनौती है और दूसरी तरफ NDA को बचाने की चुनौती है और तीसरी तरफ लटकती हुई एजेंसियों की तलवार है। अब इस बीच में ajeet pawar करेंगे क्या, जाएंगे कहां? मसला maharashtra के भीतर बहुत ज़्यादा टेढ़ा और पेचीदा हो चुका है। एक सीट की बात होती तो चल जाता, लेकिन अब उस सीट पर नाम ajeet pawar की अपनी धर्मपत्नी का है, तो धर्मपत्नी का नाम इस सीट पर आने के बाद ajeet pawar और शिंदे के बीच में तलवारें खिंच चुकी हैं। दोनों के बीच में बस युद्ध होना बाकी है। सिर्फ यही सीट नहीं है दोस्तों, इसके अलावा दो सीटें और हैं। तीन सीटों पर गदर मचा हुआ है। इतना ही नहीं है कि शिंदे और ajeet pawar आपस में लड़ रहे हैं, खुद भारतीय जनता पार्टी के उनके अपने नेता, उनके अपने सांसद एक सीट पर जूतम पैजार मची हुई है, उनके बीच में घमासान मचा हुआ है, सिर फुटव्वल मची हुई है। बस झोटिम झोटा नहीं हो रहा है, बाकी सब कुछ चालू है। यहां तक कि ये झोटिम झोटा रोकने के लिए, ये सिर फुटव्वल रोकने के लिए देवेंद्र फडणवीस को मुंबई से। कौन सी सीट पर? सीट का नाम है माढ़ा। माढ़ा सीट के ऊपर मंत्री को भेजना पड़ा और मंत्री से कहा गया कि जाइए आप भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बीच में जो सिर फुटव्वल है उसको रोकने की कोशिश करिए, रोकिए उसको। मंत्री जी जाते हैं माढ़ा सीट के ऊपर, मंत्री जी पहुंचते हैं माढ़ा सीट पर। उनका आधिकारिक बयान क्या आता है? गिरीश महाजन जो मंत्री हैं उनको भेजा जाता है, उनका आधिकारिक बयान आता है दोस्तों कि हर नेता के लोग अपने नेता को चुनाव लड़ाना चाहते हैं। मैं अखबार लेकर आपके सामने बैठा हूं। देखिए, माढ़ा और सतारा, माढ़ा, सतारा और बारामती, ये तीन सीटें हैं दोस्तों जिस पर सर फुटव्वल, सिर फुटव्वल मचा हुआ है maharashtra के भीतर। माढ़ा और सतारा की बात मैं बताता हूं। देखिए, अखबार हिंदुस्तान है, वो क्या लिखता है? लिखता है माढ़ा और सतारा में नेता और पार्टी कार्यकर्ता विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। BJP सांसद उदयन राजे भोसले के समर्थक इस बात से नाराज हैं कि maharashtra में BJP के उम्मीदवारों की पहली सूची में सतारा सीट से उनके नाम की घोषणा नहीं की गई। इस बीच भाजपा के दिग्गज नेता विजय सिंह मोहिते पाटिल और राष्ट्रीय कम्युनिस्ट राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी यानी एनसीपी के Ajeet Pawar के गुट के जो नेता हैं, खेमे के नेता राम राजे निंबालकर भी भाजपा के रंजीत सिंह नाइक निंबालकर को माढ़ा से उम्मीदवार घोषित किए जाने से नाराज हैं। अब देखिए, एक तरफ मसला ये है, मसला एक तरफ ये है कि सतारा सीट से उनकी घोषणा नहीं की गई, किसकी? उदय राजे भोसले के समर्थक ये कह रहे हैं कि उनकी घोषणा क्यों नहीं की गई। दूसरी एक तरफ भारतीय जनता पार्टी लड़ रही है यहां भारतीय ही जनता पार्टी से, और दूसरी तरफ इसी सीट से नाराजगी है भारतीय जनता पार्टी के उस कैंडिडेट से जिसका नाम चल रहा है Ajeet Pawar गुट की भी। किससे? विजय सिंह मोहिते पाटिल, भाजपा के दिग्गज नेता विजय सिंह मोहिते पाटिल और राष्ट्रीय कम्युनिस्ट राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी खेमे के राम राजे निंबालकर भी भाजपा के रंजीत सिंह नाइक निंबालकर को माढ़ा से उम्मीदवार घोषित किए जाने से नाराज हैं। चलिए, अखबार ये लिखता है, हम आपको बता रहे हैं। लोकसभा चुनाव से पहले, आगे अखबार लिखता है, लोकसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को माढ़ा निर्वाचन क्षेत्र में मुश्किल स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। प्रभावशाली मोहिते पाटिल परिवार को टिकट देने से इनकार करने के पार्टी के फैसले से असंतोष फैल गया है, जिसका असर आगामी लोकसभा चुनावों पर पड़ रहा है। सोलापुर जिले का माढ़ा निर्वाचन क्षेत्र परंपरागत रूप से मोहिते पाटिल परिवार का गढ़ रहा है। हालांकि भाजपा ने पिछले हफ्ते मौजूदा सांसद रंजीत सिंह नाइक निंबालकर को माढ़ा निर्वाचन क्षेत्र से मैदान में उतारने का फैसला किया, जिससे मोहिते पाटिल और उनके समर्थक विरोध पर उतर आए। दोस्तों, माड़ा की बात मैं कर रहा हूं आपसे। भाजपा ने रविवार को माड़ा और सतारा निर्वाचन क्षेत्रों में विद्रोही नेताओं और पार्टी कार्यकर्ताओं को, ध्यान दीजिएगा, विद्रोही नेताओं और पार्टी कार्यकर्ताओं को मनाने के लिए मंत्री गिरीश महाजन को भेजा था, लेकिन उनके काफिले को ही रोक दिया गया। उन्होंने सतारा में स्थिति की समीक्षा करने के लिए भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक भी की। महाजन ने स्पष्ट कहा है कि महायुति के सहयोगी दलों शिवसेना और एनसीपी के बीच कुछ गलत फहमियां हैं। महाजन ने कहा कि हर कोई चाहता है कि उनके नेता को उनके निर्वाचन क्षेत्र से मैदान में उतारा जाए, इसलिए उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने मुझे नेताओं के साथ चर्चा करने और उनकी चिंताओं को दूर करने के लिए भेजा है। उन्होंने कहा कि maharashtra के लिए उम्मीदवारों की सूची जल्द आएगी। अखबार की, अखबार की कटिंग मैं आपको पढ़कर बता रहा था जो आपके बगल में चल रही है। अब जो है ये दो सीटें तो हो गई, एक माढ़ा हो गई और एक सतारा हो गई। माढ़ा और सतारा की बात मैंने आपको बताई। अब बारामती सीट की बात है जो मैंने आपको बताई, खबर दी इससे पहले जो खबर निकल कर आई वो मैंने आपको बताया। वो उस पर अखबार क्या लिखता है वो भी मैं आपको बता देता हूं। अखबार लिखता है बारामती एक और ऐसी सीट है जहां शिवसेना और, और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी यानी शिवसेना और एनसीपी के बीच आम सहमति, आम सहमति नहीं, आम सहमति बनने को है। यानी अभी तक आम सहमति इस पर बन नहीं पाई है, कहने का अखबार का मतलब ये है। पूर्व मंत्री और शिंदे सेना के नेता विजय शिवतारे बारामती से संभावित उम्मीदवार Ajeet Pawar की पत्नी सुनेत्रा पवार के खिलाफ लड़ने की कसम खा रहे हैं। देखिए अखबार यहां पर लिख रहा है, अखबार यहां पर लिख रहा है कि शिवसेना के जो नेता हैं विजय शिवतारे बारामती से, वो Ajeet Pawar की धर्मपत्नी जो हैं उनके खिलाफ उतरने की कसम खा रहे हैं। मुख्यमंत्री eknath shinde ने मनाने के लिए सोमवार को शिवतारे को बुलाया था। बहरहाल शिंदे से चर्चा के बाद शिवतारे ने मीडिया से कहा कि वो अपनी विधानसभा सीट पुरंदर के अपने समर्थकों से बात करने के बाद अंतिम फैसला लेंगे। अभी भी बारामती सीट फंसी हुई है और अभी भी अपने समर्थकों को मना नहीं पाए हैं शिंदे। क्या बातचीत की, क्यों नहीं मना पाए? क्या Ajeet Pawar के खिलाफ कोई बड़ा षड्यंत्र अंदर ही अंदर किया जा रहा है? क्या Ajeet Pawar की पत्नी की राजनीतिक हत्या करने की कोशिश की जा रही है? क्या चल रहा है maharashtra में, जबकि बारामती की सीट परंपरागत पवार परिवार की सीट रही है। लड़ाई तो सुप्रिया सुले Ajeet Pawar के बीच में होनी चाहिए थी, लेकिन यहां पर लड़ाई किसके बीच है? लड़ाई है शिवसेना के बीच, शिंदे वाली शिवसेना के बीच और Ajeet Pawar के बीच। क्योंकि सुप्रिया सुले यहां से सांसद रही हैं तीन बार, तो दावा तो सुप्रिया सुले को ठोकना चाहिए था, युद्ध तो उधर से होना चाहिए था, लेकिन यहाँ आपस में ही भीतर ही भीतर भीतरघात चल रही है, भीतर ही भीतर युद्ध लड़ा जा रहा है, भीतर ही भीतर लड़ाई बड़ी होती दिखाई दे रही है maharashtra की इन तीन सीटों के ऊपर। अब कैसे ये गुत्थी सुलझेगी? क्या Ajeet Pawar को शिंदे गुट हराने के लिए मैदान में उतरेगा? क्या भारतीय जनता पार्टी के एक कैंडिडेट को हराने के लिए Ajeet Pawar का गुट और भारतीय जनता पार्टी का वो गुट जिसे टिकट नहीं मिला है, दोनों मिलकर उतरेंगे? और क्या होगा माढ़ा का, सतारा का और जो तीसरी सीट है बारामती का? हम आपको बताएंगे, जैसे जैसे अपडेट्स आते जाएंगे आपको बताएंगे, पूरी खबर आपके सामने लाएंगे। मेरा नाम भरत यादव है, आप ulta chasma uc देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। नमस्कार।